हेलो फ्रेंड्स, वेल्कम टू जी के नाइस फ्रेंड्स टोप टॉपटी समान निग्यान के भारत के भुगोल से रिलेटेड इन्पोटेंड कोशन है जो वन लाइनेर पर आधारी था है, इन्पोटेंड कोशन है इन्पोटेंड है, हमारी संपूण प्रत्वी दो भागों बटी हुई है, उत्री गोलादो दक्षिनी गोलाद में तो भारत की स्थिती यहाँ पर है थोड़ी, जो उत्री और पूर्वी गोलाद में बैठती है नाज फ्रेंड्स अगर अभी तक आपने चैनल को sascribe नहीं के तो पीलीज चैनल को ज़रूर श्राइब कर लीजिए छेत्रफल की दिरिष्टी से वीशममें भारत कस्थान कुन सा ये छेत्फला की दिरिष्टी से प्हारत्र का स्थान कों सा है next question है भारत का छेथफल विस्ट के भुगोलिक छेथफल का कितने परतिसद है तो 2.4% किसी एक्जाम में 2.42% भी मिल जाता है ये भी ठीक है और 2.4% भी ठीक है next question है जनसंक्या की दिरिष्टी से विस्ट का भारत में कौन सा स्थान है तो दूसरा स्थान है पहले स्थान पर चीन है 2030 तक भारत चीन को पीछे छोड़ देगा जनसंक्या की दिरिष्टी से next question है कौन सा महत्वपून अक्षान्स भारत को दो लगबग बराबर भागों में विवाजित करता है इसको साड़े 23 दिग्री उत्री अक्षान्स भारत को लगबग दो बराबर भागों में विवाजित करता है next question है इंपोटेंट है भारत की स्थल सीमा रेखा कितनी लंबी है जो इस्थल से लगए है 15200 किलोमेटर इस्थल सीमा है ये 15200 किलोमेटर next है भारत की मुख्य भूमी की समुन्दरी शीमा कितनी लंबी है जो समुन्द से लगए हुए टट है उसकी जो मुख्य भूमी है वे 1600 किलोमेटर है important है next question है भारत के मुख्य इस्थल ये भाग का दक्षिन बिंदू या दक्षिनी अंतरीप क्या कहलाता है तो दक्षिन बिंदू कन्या कुमारी कहलाता है important है कन्या कुमारी अंतरीप इसको बोल दे जाता है next question है भारत के मुख्य भूमी या लक्षे दीप समुन्दमानिको बार्दीप समुन सहीत समुन्दरी टटकी को कुल लंबाई कितनी है देखे मुख्य समुन्दरी टटकी जो लंबाई थी वो 600 km थी लेकिन दीप सहीत यानि के लक्षे दीप और अंदमानिको बार्दीप को मिलाकर कुल लंबाई जो है 7516, 56 km है और मुख्य समुन्दरी टटकी लंबाई की बात की जाए तो 600 km है और ये दीप सहीत है नेस कोश्चन है बांगलादेश की सीमा से लगे भारतीय राज्य कौन-कौन से हैं तो बांगलादेश से सटेवे राज्य हैं एक तो तिरुपूरा अश्यम मिजोरम पश्चिम मंगाल और मेगाल लिये नेस कोश्चन है कौन सा जल्डंबरू मद्द्धे भारत को सिलनका से लग करता हैं यहां पर confusion होता है कुछ छात्र जो भारत और पाकिस्तान के बीच में लगादेते हैं तो पाक जल्डंबरू माद्धे पाग जल्रमरो माध्धि Keys ill need 90 nah भारत की किस परदेश की सीमा तीन देष करम से नेफाल भुटान और चीन से मिलती है the important question ए तो शिक्किम यह सिक्किम ऐसा राज्य जिसको तीन देष करम से नंपाल भुटान और चीन से इसकी शीमा मिलती है नेस्ट कॉशन है भारत और मैंमार के निदारित करने वाली तीन परवत स्रेणी कौन है या कौन सिए इन्पोटेंट है एक खासी पठकोई और आरा कानोय आमा आरा कानोय आमा जो भारत और मेमार की निर्था करने वाली तीन पर्वत स्रेनी है नेस कोश्चन है भारत के कितने राज्य अंतराष्टे सीमा तथा समदुरी टटकोस पस नहीं करते हैं पांच राज्य इनपोटेंट है नेस कोश्चन है भारत का छेतर फल कितना है 32,87,263 किलोमेटर है इनपोटेंट है इसको इसजाद कर सकते है 32,87,263 दो तीन पार आप रिपीट करोगे तो आपको याद हो जाएगा 32,87,263 किलोमेटर नेक्स्ट है भारत और पाइकस्तान के मद्दे की सीमा रेखा क्या कहलाती है रेड किलिफ रेड किलिफ रेखा इनपोटेंट है 1947 में दिधारित की गई थी रेड किलिफ दुबारा नेस कोश्टन है भारत का सुधूर और दक्सितम बिंदू इंदरा पॉइंट कहां इस्तित है इनपोटेंट है भारत के चार बिंदू है उत्तरवी पूर्वी और पूर्वी पस्शीमी उत्री दक्षिनी पुरू में वालगु पॉइंट है, अरुनाचल पर्देश में, पस्छीमी पॉइंट है सरक्री गुजरात में और उत्री पॉइंट है, अंद्राकोल जम्मू कसमीर में दक्षिन पॉइंट है, जो दूरस्त है, वो ग्रेट निकोबार दीप समु में है इन्पोटेण्ट है, ग्रेट निकोबाल, दीप समु में दक्षिन बिंदु है, जो इंद्रा पोइंट के नाम से वक्यात है, नेस्ट कोश्चन है आदम का पुल किंदो राज्यों के बीच में है भारत और स्रीलंका के बीच में है इन्पोटेंट है आदम का पुल और पाक जल्डमरु मद्य भी भारत और स्रीलंका के बीच था नेक्स्ट है 870 इसी में सवेज नहर के खुलने से भारत और यूरोप के मद्दे कितनी दूरी कम हो गई 7000 किलोमेटर इन्पोटेंट कोशन है प्रेंट्स अगर कोशन अच्छे लगए तो प्लीज वीडियो को लाइक करना और सेर करना चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलना